आइए शुरू करते हैं अपनी देसी स्टाइल मैगी बनाना। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने ऑयल लिया है और जीरा ले लिया। जीरे को हल्का सा भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से प्याज। प्याज को आप लंबे भी काट सकते हैं, इस तरीके से भी काट सकते हैं। और यहाँ पर हमने हल्का सा प्याज को भुनना है, बिल्कुल नहीं भुनेंगे हम, हल्का सा। मुझे तो यहाँ पर एक मैगी की भूख थी तो मैंने एक ली, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा टमाटर काट लिया। अब इन दोनों को बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना। देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से। इसके बाद आपको यहाँ पर पूरा Maggie का मसाला डाल देना है। थोड़ा सा ये भी भुन जाए तो इसके बाद हम पानी डाल देंगे दो कप। और अगर सूप वाली मैगी पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हो। हल्का सा बॉयल आने पर मैंने अपनी यहाँ पर मैगी डाल दी है। और आप चाहो तो मैगी क्रश करके भी डाल सकते हो, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। बस कुछ एक मिनट बाद ऐसी मैगी दिखेगी आपको, हो जाएगी। और उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा पक चुकी है, बट इसको थोड़ा सा और पकाएंगे। गैस को बिल्कुल मीडियम ही रखेंगे। और ये देखो दो मिनट बाद मैगी बिल्कुल ऐसी हो चुकी। मुझे थोड़ी थोड़ी सी इसी तरीके से खानी थी तो और थोड़ा सा पका के बिल्कुल देखो रेडी हो चुकी है हमारी मैगी बिल्कुल। और बहुत ही सचमुच में टेस्टी थी, आप भी ज़रूर ट्राई करना। एकदम देसी स्टाइल मैगी है और बहुत ही यमी बनी थी, ज़रूर ट्राई करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।